Hello students, once again you are most welcome here at the YouTube channel Socio Literary Stump. तो स्टूडेंट्स, आज हम नाइन्थ क्लास के Beehive टेक्स्ट बुक के Kathmandu लेसन की यहाँ पर डिटेल्ड समरी लेकर आए हैं। स्टूडेंट्स, इस Kathmandu नामक लेसन के राइटर हैं Vikram Seth, जिनका जन्म ट्वेंटियथ जून 1952 में कोलकाता में हुआ था। ये इंडियन राइटर अब तक eight books of poetry and four novels he has written. Vikram Seth एक बहुत ही वर्सेटाइल राइटर हैं। इनकी जितनी भी बुक्स हैं स्टूडेंट्स, उनमें आपको इनकी एक बहुत ही क्लियर और पढ़ने लायक स्टाइल, बहुत ही आनंदित करने वाली भाषा, कहीं आयरनी और कहीं पर टेक्निकल मास्टरी मिलेगी जब आप इस लेसन को पढ़ेंगे। अपनी इन्हीं खूबियों से आप Vikram Seth को देखेंगे कि उनको इंग्लिश लैंग्वेज का इंडियन राइटर होने के नाते एक फेमस राइटर माना जाता है। एक Vikram Seth को बहुत से अवार्ड्स भी मिले और उनको पद्मश्री अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। तो स्टूडेंट्स, ये जो लेसन है ये Vikram Seth की एक बहुत फेमस ट्रेवलॉग है जिसका टाइटल है हेवन लेक। वहां से एक अंश, एक एग्जर्प्ट लिया गया है। इस लेसन में Vikram Seth ने अपनी Kathmandu यात्रा के बारे में बताया है। तो जब वे Kathmandu के फेमस पशुपतिनाथ मंदिर गए, बौद्ध मंदिर गए, वहां के बाजारों में गए, तो वहां उनको कैसा लगा, सब का सब बताने की कोशिश की है उन्होंने इस लेसन में। सो, अब हम चलते हैं इस लेसन की डिटेल समरी की ओर। तो स्टूडेंट्स, ये Kathmandu नाम का लेसन उस शहर के दो फेमस टेम्पल्स को डिपिक्ट करता है। उनमें से एक है पशुनाथ, पशुपतिनाथ का मंदिर और दूसरा है बौद्ध स्तूप, जो कि Kathmandu का प्रसिद्ध बौद्ध मंदिर है। तो जब राइटर Vikram Seth पशुपतिनाथ के मंदिर के सामने पहुंचे तो उन्होंने मंदिर के बाहर एक बोर्ड लगा हुआ देखा जिस पर लिखा था entrance for the Hindus only, means इस मंदिर में केवल हिंदुओं को ही प्रवेश की अनुमति है। राइटर ने देखा कि चारों तरफ बहुत भीड़ थी, लेकिन कहीं कोई व्यवस्था नहीं थी, कोई सिस्टम नहीं था, पूरा सिस्टम जैसे एकदम अस्त व्यस्त था। सभी तरह के जानवर वहां घूम रहे थे खुले, भीड़ बहुत ज्यादा है, और जितने भी वहाँ लोग हैं वे सभी एक दूसरे को धक्का मुक्की कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ में किसी भी तरह भगवान तक या उस पुजारी तक पहुंचना चाहते हैं जो वहां मंदिर के अंदर है। तभी राइटर देखते हैं एक वेस्टर्नर लोगों के एक ग्रुप को जो भगवान के दर्शन करने मंदिर के अंदर जाना चाहता है, लेकिन मंदिर के गेट पर खड़े पुलिस वालों ने उनको रोक दिया है, क्योंकि ये लोग वास्तव में भगवान का दर्शन करना चाहते हैं। इस बात पर उस पुलिस वालों को यकीन नहीं हो रहा है। यहां वहां बंदर भी उछल कूद कर रहे हैं, लड़ रहे हैं आपस में। यह राइटर बताते हैं कि मंदिर के साइड से ही एक नदी बहती है जिसका नाम बागमती है, बागमती नदी। उस नदी के घाट पर जो वॉशर वुमन है, धोबिन रहती हैं। नदी के इसी घाट पर एक छोटा सा मंदिर भी है, जिसे देखकर लगता है कि इस मंदिर का आधा हिस्सा नदी के अंदर और आधा हिस्सा नदी के बाहर है। और स्टूडेंट्स, लोगों का ऐसा मानना है, वो राइटर बताते हैं हमें कि लोगों का ऐसा मानना है कि एक दिन ये पूरा मंदिर नदी से बाहर आ जाएगा और जब ये नदी से बाहर आ जाएगा ना, तो इस मंदिर के अंदर जो देवी विराजमान है वो कहीं चली जाएगी और उसके बाद इस कलयुग के इस बुरे वक्त का अंत हो जाएगा, मीन्स कलयुग समाप्त हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। एनीवे, वहां के बाद राइटर बौद्ध स्तूप यानी बौद्ध मंदिर जाते हैं, जहां के आसपास बहुत शांति है। उस मंदिर के चारों ओर रोड्स बनी हुई हैं। इस स्तूप के आउटर एज मीन्स बाहरी किनारे पर जो तिब्बतन इमिग्रेंट्स हैं, तिब्बती प्रवासी लोग हैं, उनकी छोटी छोटी दुकानें बनी हुई हैं। यहां कहीं कोई भीड़ भाड़ राइटर नहीं देखते। उसके बाद राइटर वहां के बाजारों के बारे में बताते हैं। वो कहते हैं कि Kathmandu एक भीड़ भरी जगह है, बहुत ही व्यस्त और भीड़ भरी गलियों में देवी देवताओं के अनेकों टेम्पल्स बने हैं। इन गलियों में fruit sellers, flute sellers means बांसुरी बजाने वाले, फल वाले, पोस्ट कार्ड सेलर्स, इनकी बहुत भीड़ है। इन दुकानों पर वेस्टर्न कॉस्मेटिक्स, फिल्म रोल्स और चॉकलेट्स वगैरह बेची जा रही हैं और वहीं इन दुकानों पर ही हर तरह की फिल्मों के गाने सुने जा सकते हैं। कारों के हॉर्न्स, साइकिल की घंटियां, सड़क पर घूमती गायों की, लोगों पर रंभाने की आवाजें, ये सब वहां सुना जा सकता है। हमारे राइटर इन सब चीजों का वहां भरपूर आनंद लेते हैं, बिल्कुल फ्री होकर।
उसके बाद हमारे राइटर मिस्टर Vikram Seth अपने घर वापस आने की प्लानिंग करते हैं और वो वहाँ से सीधे नेपाल एयरलाइंस के ऑफिस जाकर दिल्ली की एक टिकट खरीदते हैं और अपने होटल जहाँ वो ठहरे हुए थे वहाँ वापस आ जाते हैं। तो जब वो अपने होटल वापस आते हैं तो होटल के पास ही एक चौराहे के एक कोने में खड़ा हुआ कोई बांसुरी वाला उनका ध्यान अपनी तरफ खींच लेता है और जिस बेफिक्र तरीके से वो बांसुरी बजा रहा था, हमारे राइटर को उसका वो तरीका बहुत अच्छा लगता है। यहाँ राइटर हमें बताते हैं कि किस तरह से दूसरे लोग अपनी चीज़ों को चिल्लाकर बेचते हैं, लेकिन एक बांसुरी वाला अपनी बांसुरियों को, अपनी फ्लूट्स को चिल्लाकर नहीं बेचता। हमारे राइटर को फ्लूट्स का म्यूजिक, बांसुरियों का म्यूजिक हमेशा से ही अट्रैक्ट करता आया है, क्योंकि हमारे राइटर का ये मानना है कि बांसुरी का म्यूजिक पूरी जो ह्यूमैनिटी है, मानवता है, उस पूरी मानवता की सामान्यता का बोध कराता है। यहाँ राइटर हमें बताते हैं कि कोई भी कल्चर ऐसी नहीं है जिसकी अपनी कोई बांसुरी ना हो। वो बताते हैं कि जो इंडियन फ्लूट है, बांसुरी है, वो बहुत गहरी है, डीप है। जो साउथ अफ्रीका की या साउथ अमेरिका की सॉरी जो फ्लूट है वो बहुत क्लियर है और जो और सांसों को फुला देने फुला देने वाली है वो। चीन की फ्लूट्स ऊंची आवाज मीन्स हाई पिच वाली होती है। इस तरह से हमारे राइटर का मानना है कि फ्लूट म्यूजिक बहुत यूनिवर्सल है, सार्वभौमिक है और हर एक फ्लूट को सिर्फ सांस के माध्यम से बजाया जा सकता है और यही एक वो गुण है फ्लूट म्यूजिक को जो यूनिवर्सल बनाता है। बांसुरी के ऊपर जो भी कहावतें, फ्रेजेस बनी हुई हैं, हमारे राइटर उनसे बहुत प्रभावित होते हैं, बल्कि ये कहावतें, ये फ्रेजेस उन्हें बहुत सरप्राइज कर देती हैं। तो इस तरह एक लंबे एब्सेंस के बाद हमारे राइटर अपने देश लौट आते हैं। उन्होंने जो कुछ भी वहां देखा उसके बारे में वो पहले कभी सोचा नहीं था उन्होंने ऐसा ऐसा वो अपने नौ इसमें लेसन में बताते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर हम अपनी इस समरी को एंड करते हैं और एक बार फिर से मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ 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 दोस्तों, अगर आपने हमारा YouTube channel Socio Literary Stump अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी कीजिएगा और ये साइड में जो बेल आइकन लगा हुआ है ना, इसको हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिलते रहें, उनकी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो thank you very much. आज मेरी और आपकी मुलाकात यहीं पर ख़त्म होती है। Bye bye, take care, keep healthy.